हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं बेटा आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हमारे साथ में एक हमारे बहुत ही होनहार बच्चे नमन चावला, नमन चावला हमारे साथ में हैं। और सबसे पहले तो नमन बेटा आप अपने बारे में बताइए कि आखिरकार आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हैं?
अ, सर मेरा नाम नमन चावला है। मैं पंजाब के एक बड़े छोटे शहर श्री मुक्तसर साहिब से हूँ एंड मैंने इस साल CUET में 728 स्कोर किया है अपने इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए एंड 764 बाकी बीए कोर्सेज़ के लिए मैंने स्कोर किया है में से।
क्या बात है बेटा, ग्रेट। तो अभी नमन आपको कौन सा कॉलेज अलोकेट हुआ बेटा?
अभी सर मुझे HAnsraj college में बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स एलोकेट हुआ है जनरल कैटेगरी से एंड ये मेरी थर्ड प्रेफरेंस थी सर।
क्या बात है। तो और थर्ड के ऊपर आपने कौन कौन सी प्रेफरेंस रखी थी?
अ, सर पहली प्रेफरेंस तो ऑब्वियसली सेंट स्टीफेंस थी मेरी, सेकंड हिंदू थी, थर्ड हंसराज थी। srcc को मैंने हंसराज के बाद रखा था क्योंकि वो पूरा कॉमर्स ओरिएंटेड कोर्स है एंड मैं जैसे कि ह्यूमैनिटीज़ विद मैथ्स का बच्चा था तो मुझे लगा कि srcc में मुझे वो एक्सपोजर नहीं मिल पाएगा जो हिंदू या हंसराज में मुझे मिल जाएगा, इसलिए मैंने इसको थर्ड प्रेफरेंस पे रखा था।
अच्छा नमन, एक चीज़ मुझे बेटा यहाँ पे पूछना है, जैसे कई सारे बच्चे, जैसे आपने बोला कि आप ह्यूमैनिटीज़ प्लस मैथ्स को, कई सारे बच्चे ये सोचते हैं कि हम क्लास इलेवन ट्वेल्थ में साइंस ले लें फिर उसके बाद इको करने जाएं, या कई सारे बच्चे जो कॉमर्स वाले होते हैं वो सोचते हैं कि हम इको करने जाएं, तो ह्यूमैनिटीज़ कितना एज they देता है जैसे इको जैसे सब्जेक्ट के लिए?
अ, सर अ, अगर मैं CUET के पर्सपेक्टिव से बोलूँ तो जो ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स की कट ऑफ होती है, मतलब वो काफ़ी ईजी आते हैं ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स। जैसे इस साल भी हिस्ट्री, पॉल साइंस, आप इनकी बात करो तो इसमें 200 स्कोर करना थोड़ा ईजी रहता है अगर आप ठीक से पढ़ रहे हो। साइंस कोर्सेज में थोड़ा मुश्किल होता है स्कोर करना। तो अगर कोई आदमी ह्यूमैनिटीज़ या इस साल तो कॉमर्स का भी in fact business studies and all paper थोड़े ईजी थे, तो इसमें थोड़ा एज मिलता है इकोनॉमिक्स ऑनर्स करने में, आपके स्कोर अच्छे बन जाते हैं। बाकी अगर मैं कोर्स है सच की बात करूँ तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि जो हम इलेवन ट्वेल्थ में इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं वो जस्ट लाइक मतलब लेटर्स ही हैं, ए बी सी डी हैं, मतलब उसका ग्रेजुएशन में कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता। अगर कोई पी सी एम का बच्चा भी है उसको भी उतना ही कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा, उसको भी उतना ही समझ आएगा और उतना ही अच्छा कोर्स लगेगा जितना कि एक कॉमर्स या ह्यूमैनिटीज़ विद मैथ्स वाले को लगेगा।
क्या बात है बेटा, ग्रेट। तो नमन आपने स्कूलिंग कहाँ से करी थी बेटा? इस साल आप फ्रेशर थे या ड्रॉपर थे?
नहीं सर, मैं फ्रेशर ही हूँ। मैंने अपनी स्कूलिंग टेंथ तक तो लिटिल फ्लावर स्कूल से की है श्री मुक्तसर साहिब में, एंड ट्वेल्थ मैंने सर्वहितकारी विद्या मंदिर से पास आउट की है।
अच्छा, और इसी साल आपने ट्वेल्थ भी पास करी। ट्वेल्थ में कितने परसेंटेज थे बेटा?
ट्वेल्थ में सर मेरे 96 परसेंटेज थे।
क्या बात है, <laughs> एक्सीलेंट। और उसके बाद सीवीटी में अच्छा खासा स्कोर है ना, क्या बात। तो मतलब पहली बात तो देखो ये है कि ट्वेल्थ के साथ में सीवीटी को क्रैक किया जा सकता है बेटा, अगर आपकी स्ट्रेटजी सॉलिड है और अगर आपका जुनून है, अगर आपके गाइडेंस अगर अच्छी है, अगर आप प्रॉपर एक ट्रैक्शन पे हो, तो आपको ड्रॉप लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप क्लास ट्वेल्थ के साथ में भी एक अच्छा कॉलेज आप अचीव कर सकते हो। तो सबसे पहले नमन बेटा आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन कि आपने क्लास ट्वेल्थ के साथ में अचीव करा, कोई ड्रॉप नहीं लेना पड़ा।
Thank you sir.
तो नमन एक बार बताओ बेटा कि जैसे आपने कैसे मैनेज करा, जैसे क्लास ट्वेल्थ की जर्नी एक साइड है, सीवीटी एक साइड है, दोनों का कुछ एक सिलेबस कंबाइन है, कुछ एक सिलेबस डिफरेंट भी है, तो कैसे मतलब इन दोनों को मैनेज करा, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या बच्चों को यही आती है।
सर एक्चुअली मैंने जैसे कि मार्च से सेशन शुरू होता है ट्वेल्थ का तो दिसंबर तक तो मैंने अपना पूरा फोकस ऑब्जेक्टिव में ही किया because at the end of the day आप ट्वेल्थ में नाइन्टी नाइन परसेंटेज ला के भी किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं पा सकते जब तक कि आप एंट्रेंस को क्रैक नहीं करते। एंड एंट्रेंस को क्रैक करने के लिए आपको ऑब्जेक्टिव प्रिपरेशन ही करनी पड़ेगी। तो मैंने दिसंबर तक अपनी सारी प्रिपरेशन ऑब्जेक्टिव मोड में रखी एंड उसके बाद मैंने दो तीन महीने सब्जेक्टिव मोड की प्रैक्टिस की और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स के लिए।
अच्छा, मतलब पूरा साल ऑब्जेक्टिव मोड, फिर बोर्ड के जस्ट पहले सब्जेक्टिव मोड, और उसके बाद फिर से ऑब्जेक्टिव मोड।
हाँ जी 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 सर। जी सर, अप्रैल एंड मई जैसे कि लाइक मेरे बोर्ड्स तो सेकंड अप्रैल को मेरा लास्ट एग्ज़ाम था, उसके बाद डेढ़ महीने का टाइम था, जैसे फिफ्टीन मई को था CUET, तो फिर वो डेढ़ महीना मैंने पूरी डेडिकेटेड ऑब्जेक्टिव को ही की, जबकि थोड़ी प्रिपरेशन मेरी दिसंबर तक हो गई थी ऑब्जेक्टिव मोड में।
अच्छा, तो जैसे आपने जैसे प्रायोरिटी कैसे डिसाइड करा, जैसे क्योंकि जैसे मैथ है, पर्टिकुलरली मैं मैथ का जानता हूँ क्योंकि मैथ में सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है सीवीटी का, जैसे प्लेन वगैरह तो पूरा ही डिलीटेड है बोर्ड के सिलेबस से, तो सीबीएसई बोर्ड में काफ़ी सारा सिलेबस डिलीटेड है, तो जो तैयारी करी थी पहले से ही सीवीटी को ध्यान में रख के किया या बाद में ये सारे पे- मतलब टॉपिक्स की तैयारी करी?
जी सर। जी सर। सर मैथ्स का एक्चुअली मुझे ये था कि पहले मुझे था कि मैं अपना पहले सिलेबस एक बार ख़त्म कर दूं जो कि ट्वेल्थ बोर्ड्स का है, क्योंकि CUET में भी थोड़ा हमको ये डाउट था क्योंकि CUET एनटीए ने बोल रखा था कि अ, जो आपका पेपर है वो एनसीईआरटी बेस्ड होगा और एनसीईआरटी में टॉपिक्स रिड्यूस थे, तो हमें थोड़ा डाउटफुल था कि शायद रिड्यूस हो जाए CUET में। तो मैंने पहले ट्वेल्थ तक का ही अपना अच्छे से मैथ्स का किया। जब मेरा एक बार ट्वेल्थ का मैथ्स का सिलेबस हो गया सारा, उसके बाद मैंने ऑब्जेक्टिव दोबारा से रिवीजन शुरू की और एक चैप्टर के साथ साथ ऑब्जेक्टिव करता गया मैं। जब मेरा ये सब खत्म हो गया, फिर लास्ट में जो टॉपिक्स वो ऐड थे CUET में, जैसे प्लेन्स एंड आप बोल रहे हैं रिलेशन फंक्शन में भी एक दो टॉपिक्स थे जो कि ऐड थे।
हाँ।
उसके लिए मैंने क्या किया, मैंने पुरानी वाली एनसीईआरटी खरीदी, जो कि 2015-14 से पहले की आप अगर एनसीईआरटी आप, आपको कहीं से मिल जाती है तो बहुत अच्छी है।
अच्छा। हाँ।
उसमें वो टॉपिक एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से दिए हुए हैं, एक्सरसाइजेस भी दी हुई हैं।
हाँ। हाँ।
फिर मैंने पुरानी एनसीईआरटी से वो टॉपिक्स किए एंड आपने तो सभी करवाए थे आपके बैच में, CUET के प्रतिज्ञा बैच में था मैं, वहाँ पर तो आपने सभी करवाए थे।
अच्छा।
उससे पहले मैंने एनसीईआरटी से एक बार खुद से कर लिए थे वो।
अच्छा, तो मेनली बेटा आपने प्रतिज्ञा क्रैश कोर्स में आपने ज्वाइन करा था, तो फिर प्रतिज्ञा की क्लासेस में जैसे आपने कैसे क्या मैनेज करा, जैसे क्या आपने पढ़ा, क्या आपने सीखा उस टाइम पे?
जी सर। सर प्रतिज्ञा की क्लासेस तो बोर्ड्स के बाद मैंने मेनली इसलिए ज्वाइन की थी कि मुझे ऑब्जेक्टिव में थोड़ा परफेक्शन हो जाएगी।
हम्म।
एंड प्रतिज्ञा की मेनली मैंने ज़्यादातर तो मैं मैथ्स की क्लासेस ही, बाकी रिकॉर्डिंग सुन लेता था, मैथ्स की मैं लाइव करता था अटेंड।
हम्म।
मैथ्स का तो काफ़ी अच्छा था, आपके साथ साथ आठ आठ घंटे के मैराथन्स भी होते थे। एंड स्पेशली जो आपने मॉक्स प्रोवाइड किए हैं, अड्डा के मॉक्स भी मैंने लगाए पच्चीस तीस मॉक्स, एंड जो आपके वॉरियर के मॉक्स थे वो मुझे सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट लगे जैसे कि एग्ज़ाम आना चाहिए, वो काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री एक्सपीरियंस जी, वो सेटिस्फैक्ट्री एक्सपीरियंस था मेरे लिए काफ़ी।
जो अलग से हम लोग करते थे। <laughs> तो जैसे मतलब अ, नमन एक बार मुझे बताओ बेटा, जैसे मोक्स से मुझे एक चीज़ याद आई कि मोक्स मतलब कितना हेल्प करता है। जैसे एक तो एक साइड हो गई पढ़ाई, जैसे मैं जनरली कहता हूँ कि पढ़ाई के तीन स्टेप है, एक तो आप पढ़ चुके हो, दूसरा आपको मोक्स देना है, तीसरा आपको एनालाइज करके आगे बढ़ना है। तो मोक्स कितना हेल्प करता है मतलब बच्चों को, और कैसे लगाना चाहिए, मतलब इसकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, कितने घंटे देने चाहिए पर मोक्स?
सर मॉक्स तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है अगर आपको एक्चुअल पेपर में अच्छा परफॉर्म करना है तो। अ, मैंने ये सोचा था कि मॉक्स जो है मैं अपने बोर्ड्स के बाद जो एक डेढ़ महीना रह जाएगा वो कम्प्लीटली मॉक्स को डेडिकेट करूँगा, क्योंकि प्री मैच्योरली मॉक्स हम दे देते हैं तो उसमें मार्क्स नहीं आते हैं तो हम डीमोटिवेट हो जाते हैं।
हम्म।
तो पहले एक बार अपना सारा सिलेबस ख़त्म करना चाहिए, उसके बाद पर चैप्टर आपको एमसीक्यूज़ करने चाहिए हर एक चैप्टर के। जैसे आप एक चैप्टर घुस गए हो तो उसके पचास सौ एमसीक्यूज़ लगा लो आप।
हम्म।
जब आप ऐसे सारे चैप्टर्स आप अपना सिलेबस ख़त्म कर दोगे उसके बाद मॉक्स में हमको डाइव करना चाहिए। फिर हम हमारा मॉक्स में स्कोर भी अच्छा निखर के आता है। एंड मॉक्स हमें मेनली टाइम मैनेजमेंट करने के लिए होता है, क्योंकि मॉक्स में भी एमसीक्यूज़ तो वही होते हैं जो हमने चैप्टर वाइज किए होते हैं, लेकिन मॉक्स हमको मैनेज करना सिखा देता है कि किस चैप्टर के एमसीक्यूज़ में कितना टाइम देना है, किस एमसीक्यूज़ में कैसे पहले पहले कौन से करने हैं, बाद में कौन से करने हैं।
हम्म। हम्म।
अब जैसे मैथ्स का मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। मैथ्स में फिफ्टीन क्वेश्चन कंपलसरी आते हैं पहले, जो कि दोनों applied maths and core maths दोनों ने करने होते हैं।
हम्म। हम्म।
अब बच्चे क्या करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स कि मॉक में पहले फिफ्टीन क्वेश्चंस वो करने शुरू कर देते हैं, जबकि मेरा ये मानना है कि जो फिफ्टीन क्वेश्चंस कंपलसरी नेचर के हैं वो आप मान के चलो कि वो टफ ही आएंगे, क्योंकि वो ज़्यादा बच्चों ने अटैम्प्ट करने हैं, तो पेपर सेटर उसको ईजी इतना नहीं बनाएगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
अब मेरी कोर मैथ्स थी तो मैं क्या करता था, पहले फिफ्टीन क्वेश्चंस देखता ही नहीं था कंपलसरी वाले, मैं पहले बाकी करने शुरू करता था क्वेश्चंस, ठीक है।
अच्छा।
एंड हाँ, और उसके बाद जो आपकी कंपलसरी है फिर वो करो।
रिवर्स फिलोसफी।
इस साल भी पेपर में यही हुआ, जो कंपलसरी क्वेश्चंस थे उसमें से पाँच छः क्वेश्चंस बहुत डिफिकल्ट थे, लेकिन जो हमारे डोमेन के थे वो अच्छे थे।
हाँ।
अब जिस बच्चे ने पहले कंपलसरी पहले क्वेश्चन से करना शुरू कर दिया होगा, अब उसको क्या होगा, फिफ्टीन क्वेश्चन डिफिकल्ट करने में काफ़ी टाइम लग गया होगा, बाद में जो ईजी थे अपने डोमेन के वो रह गए उस बच्चे के।
वो रह गया, बिल्कुल फैक्ट बात है। अ, तो देखो मोक्स बेटा बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। और अ, अच्छा और बताओ बेटा मोक्स के बारे में, आपने अड्डा के सारे तीस मोक्स दिए थे?
सारे अड्डा के तीस तो नहीं दिए थे मैंने, अ, थोड़े बहुत मिस थे एक्चुअली, पर वॉरियर के मैंने हर एक मॉक अटेंड किया आपका।
जो पंद्रह सोलह हमने किए थे।
हाँ जी, वॉरियर मॉक्स मैंने सभी अटेंड किए हैं। उसमें ये था एक डिटेल सॉल्यूशंस मिल जाता था और दूसरा सर गूगल मीट कर लेते थे। <laughs> वो काफ़ी अच्छा था क्योंकि मॉक के बाद आपको थोड़ा एक चाहिए होता है कि टीचर आपसे बात करे, आपकी थोड़ी प्रॉब्लम सुने। एंड फिर ऐसे ही हुआ मॉक्स में मेरे, मुझे याद है जब मैंने पहला मॉक दिया था उसमें मेरे वन सिक्सटी फोर इसके अराउंड मेरे स्कोर बन रहे थे।
अच्छा।
फिर जैसे जैसे मैं मॉक देता गया तो चौथे पाँचवें मॉक तक आते आते ही मैं वन एटी एट के पास पहुंच गया था।
हाँ।
और फिर बीच में जब जो टाइम था, जैसे आठ से बारह वाले मॉक थे, उसमें मेरा टू हंड्रेड भी टच हुआ था।
हम्म।
तो वो काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा।
काफ़ी एज दे देता है। और थोड़ा सा मोक्स में झटका भी लगता है, वो क्वेश्चंस भी याद रह जाते हैं, तो वो मोक्स का।
जी सर।
अच्छा और बताओ नमन, जैसे हम लोग जब पढ़ते हैं बेटा तो कई बार को हमारा डाउनफॉल टाइम होता है, कई बार को जैसे मोक्स के बाद ही लगता रहा होगा, कई बार को मान लो नंबर डेढ़ सौ से कम गिर रहे हैं तो कैसे होगा srcc में, कैसे होगा हंसराज में, ये तो आठ सौ में से नंबर कब हो रहा है, तो कभी मतलब ऐसा कुछ महसूस हो रहा था कि नहीं हो पाएगा या कुछ भी ऐसा कुछ?
जी सर, बिल्कुल। सर मेरी मतलब आपसे एक कंप्लेंट भी, एक रिव्यू है, आप हमेशा पहले एक मॉक ईजी डालते थे फिर डिफिकल्ट डालते थे। <laughs> तो मेरा क्या था कि एक मॉक में दो सौ आए हैं, अगला मॉक सर ने डिफिकल्ट डाला उसमें वन सिक्सटी वन सेवेंटी रह गए। तो वो वो भी एक अच्छी बात थी, एक एक्सपीरियंस मिलता है कि ये नहीं कि दो सौ आ गए एक मॉक में तो उसके बाद कुछ बचा ही नहीं है। उसके बाद जब दूसरे मॉक में हम देखते थे, अच्छा फिर उसके बाद फिर सर ईजी देते थे ताकि हम फिर मोटिवेट हो जाएं, उसमें टू हंड्रेड आते थे।
ये चीज़ आज महसूस करवा रहा है, उस टाइम, उस टाइम भी समझ में आता था कि ये काम मैं कर रहा हूँ।
हाँ जी ये आज जी उस टाइम इतना नहीं, उस टाइम तो लगता था कि यार कई भी बार ऐसा लगता था कि टॉप ऑफ द वर्ल्ड पे हैं हम, कई बार नीचे लगता था। और इनफैक्ट ये चीज़ मेरे बहुत काम आई क्योंकि जो एक्चुअल पेपर था वो डिफिकल्ट ही था एंड एक्चुअल पेपर में मेरे 160 के अराउंड मार्क्स थे। तो वही हुआ ना, मतलब जो आपकी एक्सपेक्टेशंस थी कई बार आपकी आप उतना परफॉर्म नहीं कर पाते हो, लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत ऐसा रहेगा तो आप अपनी डीमोटिवेशन को हैवी नहीं होने दोगे, वो डिप्रेशन में नहीं बदलेगी आपकी।
नहीं कर पाते। <laughs> बिल्कुल, वर्स्ट केस सिनारियो के लिए तैयार रखोगे खुद को।
बिल्कुल बिल्कुल, आपको तो कहती थी कि prepare for the best, hope for the best and prepare for the worst.
Worst, बिल्कुल फैक्ट बात है ये बेटा, सच में ये लर्निंग वाली बात है। मैं मतलब ये बात नमन ने बहुत सही याद दिलाई, मुझे हंसी भी आ रही है कि मतलब आपको ना हमेशा वर्स्ट सिचुएशन के लिए तैयार रहना चाहिए। जैसे मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, आप कई बार को किसी सब्जेक्ट पे बहुत टाइम इन्वेस्ट करते हो, जैसे मैं पर्सनली जो बच्चा मुझे मैथ में फॉलो करता होगा शायद मैं सबसे ज़्यादा टाइम खींचता हूँ, लेकिन कई बार को बच्चे बहुत वर्स्ट भी सिनारियो में फंस भी जाते हैं, तो आपको ऐसी सिचुएशन के लिए बहुत तैयार रहना चाहिए। तो अच्छा नमन, एक बात और बताओ बेटा, इस बार जैसे मैथ्स में बच्चों का स्कोर बहुत कम गिरा है, मतलब कम आया हुआ है, तो मैथ का पेपर आपने भी दिया होगा, आपने थ्रू आउट द ईयर अच्छा परफॉर्म करा था, मुझे याद है अच्छे से, तो बाद में मैथ का स्कोर देख के क्या फील हुआ?
जी जी सर मुझे याद है, आई थिंक मेरा सेवनटीन्थ को था मैथ्स का पेपर एंड इवनिंग शिफ्ट में था, लाइक फाइव पी एम के आसपास था मेरा एग्ज़ाम।
हाँ।
तो जब पहले तो एग्ज़ाम आया तो जब हाफ टाइम की बेल हुई तब मैं सिर्फ सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे था। <laughs> तो मुझे था अभी पचासवें क्वेश्चन तक पहुंचना है। एक तो तब थोड़ा सा महसूस हुआ कि नहीं पेपर डिफिकल्ट है, टाइम लग रहा है इसमें। एंड जब एंड में पाँच मिनट रह गए एंड थोड़े क्वेश्चंस छूट गए तो फिर तब मुझे लगा कि पेपर वाकई डिफ़िकल्ट था। उसमें फिर मैंने एंड में क्या करने तो चालीस नहीं, मुझे पता था कि पेपर डिफ़िकल्ट है भर दो, <laughs> मैंने करके मैं चालीस के चालीस ही आया था। एंड जब मैं पेपर से बाहर निकला तब काफ़ी एग्ज़ाम सेंटर का ही डिप्रेसिंग माहौल था, सभी को एक शौक था कि मैथ्स अच्छा जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसको ज़्यादा था, क्योंकि इतना महसूस नहीं किया था कि कम टाइम में और इतने क्वेश्चंस लेंथ ही आ जाएंगे।
हाँ। हाँ।
उसके बाद एक दिन का गैप था, फिर मेरे दो पेपर थे, तो वो एक दिन मेरा काफ़ी डिप्रेसिंग में रहा कि मेरा अगले पेपर के लिए भी एक बैक ऑफ द माइंड ये चल रहा था कि नेक्स्ट पेपर ख़राब नहीं करना है, और इसका भी दुख था कि ये थोड़ा ख़राब हो गया, क्योंकि मेरा मेन टारगेट इकोनॉमिक्स ऑनर्स करने का ही था और वो मुझे मैथ्स के थ्रू ही मिलना था क्योंकि मैथ्स कंपलसरी सब्जेक्ट था।
और मतलब तो क्या लग रहा था उस टाइम पे कि अब सपने टूट गए?
उस टाइम पे तो सर मेरा ये हालत थी कि मैं सोच रहा था कि यार भाई बीए प्रोग्राम भी मिलेगा तो वो भी करूँगा मैं। <laughs> तो वो उस टाइम ये थोड़ा चल रहा था, लेकिन बाद में जब सीट एलोकेशन हुआ, आपने पहले ही मतलब गूगल मीट की थी, हम काफ़ी कंप्लेन कर रहे थे, हमको लग रहा था कि पहले तो कि सर ऐसे ही दिलासा दे रहे हैं, पर नहीं, सच में इस बार कट ऑफ काफ़ी गिरी है। एंड लाइक 728 में हंसराज में आपका इकोनॉमिक्स ऑनर्स में हो रहा था, 742 में आपका हिंदू में हो रहा था, तो वो जो पिछली बार का 800 में से 800 वाली बात थी, इस बार वो बात नहीं हुई मैथ्स के कारण।
इस बार मैथ का पेपर देख के मैंने स्टार्टिंग में बोला था कम से कम पचास नंबर कट ऑफ डाउन जाएगी जहाँ जहाँ पे मैथ कंपलसरी है।
जी जी सर।
और ये चीज़ सच में देखने को मिली इस बार सीआईसी में आई थिंक पहले राउंड में 501 नंबर कट ऑफ गई है सीआईसी बीटेक की, और लास्ट ईयर लगभग 560 नंबर के करीब थी, तो सीधा सीधा पचास नंबर डाउनफॉल।
ओके सर।
इनफैक्ट हंसराज की भी कट ऑफ इस बार मैथ ऑनर्स में जो पहले वाले राउंड में था उसमें भी बहुत डाउन गया है। तो जहाँ जहाँ पे मैथ कंपलसरी था इस बार डाउन गया भी है, डाउन जाना भी था खैर।
जी सर। शहीद सुखदेव में भी सर मतलब लाइक मैं बीएमएस को भी टारगेट कर रहा था, तो उसमें भी मुझे था कि जनरल कैटेगरी में तो 650 में से 600 प्लस चाहिए आपको, लेकिन उसमें भी काफ़ी डाउनफॉल हुआ इस बार कट ऑफ का।
तो नमन, आप वाईटी और पेड बेटा दोनों फॉलो करते थे या सिर्फ पेड?
अ, सर मैथ्स के लिए तो मैं सिर्फ पेड फॉलो करता था, बाकी के लिए Y T and paid follow कर लेता था।
दोनों करते थे।
जी सर।
तो मतलब कैसे कितना हेल्प मिलता था, मतलब जैसे इससे प्रतिज्ञा से या वाईटी से कितना एज मिलता था?
अ, सर मैथ्स की तो मैंने सभी क्लासेस अटेंड की हैं, तो वो तो प्रतिज्ञा में मतलब काफ़ी अच्छा रहा कि आपने स्क्रैच से सारा सिलेबस दोबारा करा दिया, और वो भी ऐसे नहीं कि ज़्यादा टाइम में, फिफ्टीन डेज़ में हमने सारी रिवीजन कंप्लीट कर ली थी।
बस क्लासेस बहुत ज़्यादा लगी थी।
हाँ, क्लासेस बहुत ज़्यादा लगी थी और इनफैक्ट कई क्लासेस तो छः छः आठ आठ घंटे की भी लगी थी।
प्रतिज्ञा वन में कुछ ज़्यादा ही क्लासेस लग गई थी।
जी सर, प्रतिज्ञा वन में तो काफ़ी क्लासेस लगी थी।
उसमें एक एक क्लास साढ़े चार चार घंटे की।
जी जी सर, आराम से एक बार दो तीन तो मैराथन भी हमने काफ़ी बड़े बड़े किए हैं। एंड इनफैक्ट हम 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 बैठे बैठे स्क्रीन में हम ऊब जाते थे कि अब नहीं यार, लेकिन जब देखते थे कि सर खड़े हैं वैसे ही, तो फिर वो थोड़ा रह जाता है कि हमें तो सारी फैसिलिटीज़ हैं तो अटेंड करना चाहिए, लास्ट तक करना चाहिए।
एक बार हमने रात एक बार हमने बारह घंटे की मैराथन करी थी, याद है?
जी सर, याद है मुझे। जी जी।
दोपहर के बारह बजे से लेके शाम के बारह बजे तक।
जी सर, मेरी लैपटॉप की बैटरी भी तीन बार डाउन हुई थी उसमें।
बच्चे रो रहे थे लेकिन बच्चे पढ़ रहे थे, है ना?
जी सर।
कई सारे बच्चे सर अब छोड़ दो छोड़ दो, कई सारे बच्चे नहीं सर और कराओ और कराओ।
वॉरियर के तो सर मतलब सभी बच्चे एंड तक रहते ही थे क्लास में।
एंड तक रहते थे, है ना?
जी सर।
अ, तो मतलब अ, उससे खतरनाक रिवीजन हुआ होगा बारह घंटे।
जी सर। उसमें सर कई भी कभार ऐसा लगता था कि शेड्यूल काफ़ी हेक्टिक हो गया। जैसे वॉरियर में भी आपका ये था कि अगर एक भी मॉक मिस किया तो ग्रुप से बाहर आप, ठीक है।
हाँ।
अब आपका मॉक भी एक दिन बाद हो ही जाता था।
हाँ।
लेकिन हाँ, आपकी ये बात थी कि आप कहते थे कि स्कोर आपका हो इम्प्रूव हो जाएगा धीरे धीरे, लेकिन मॉक्स ज़रूर दो।
हाँ।
तो फिर मॉक्स मुझे ये था कि अगर कैसा भी हो, अगर कोई टॉपिक रह भी गया, मॉक्स ज़रूर दे दो, और वो वो चीज़ हेल्प की आगे जाके।
क्योंकि जब तक हम ज़बरदस्ती नहीं करते ना बेटा, क्योंकि मोक देने का मन करता नहीं है, क्योंकि नंबर अगर कम आ जाएगा, पहले तो हम शुरुआत ही नहीं कर पाते एक मोक से, फिर वो ज़बरदस्ती कर करके ज़बरदस्ती कर करके फिर वो बाद में हैबिट बन जाती है।
जी सर। जी सर। जी सर।
आठ दस मोक के बाद मुझे याद है कि आप लोग मुझे खुद ही याद दिलाते थे, सर मोक भेज दो, मोक भेज दो।
जी सर जी। एक दो बार तो मॉक नहीं आया था वेडनेसडे को, तो काफ़ी बच्चे कह रहे थे कि अब फ्रीक्वेंसी भी बढ़ा बढ़ा दीजिए मॉक्स की।
हाँ।
एंड एक दो बार तो आपने हमारे लिए फुल लेंथ मॉक भी अरेंज करवाए हैं, लाइक डोमेन्स का वही कि आपने कहा था कि ये सिनेरियो भी हो सकता है कि आपके एग्जाम्स एक दिन हो जाएं सारे।
हाँ। और एग्जैक्टली देखो हुआ भी था।
जी जी बिल्कुल, मुझे याद दो दो एग्ज़ाम मैंने एक दिन दिए, दो एक दिन दिए, और मतलब छः थे, मैंने दो दो एग्ज़ाम्स करके तीन दिन में दिए।
मैंने हाँ।
लेकिन कई मेरे दोस्त के तीन तीन स्लॉट्स तीनों फुल ही आए कॉमर्स वाले बच्चों के तो।
मैं हमेशा कहता था ना, वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए सच में जेनुइनली प्रिपेयर होना चाहिए। मैं कहता था कि एक दिन में तीन मॉक, तीन टेस्ट भी हो सकते हैं, और सच में इस बार तीन तीन पेपर हुए, मतलब एक दिन में।
जी। जी सर।
अब जिस बच्चे की अगर कैपेसिटी नहीं होगी झेलने की, वो नहीं झेल पाएगा। इस बार हमारे लिए भी एक लर्निंग मिली कि फिजिक्स के बाद अगला पेपर मॉक का ही लो, वह मैथ का ही लो, क्योंकि शाम के जब छः बजे आप मैथ लगाओगे ना, सुबह से एग्जॉस्ट होके, दिमाग तो आधा ऐसे ही खराब हो जाएगा, आधा दिमाग तो आपका चलेगा ही नहीं।
जी सर। जी। जी सर।
तो ऐसी सिचुएशन में कैसे हम परफॉर्म करेंगे, इस चीज़ को भी मतलब हमें सीखना चाहिए, मतलब इतना वर्स्ट केस।
जी सर। बाकी सर जो जैसे मेरे साथ भी ये था कि मैथ्स का एग्ज़ाम मेरा शाम को था, सुबह एक इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम हो गया था। फिर बाद में बाद में जो गैप आवर्स होते हैं उसमें मन ज़्यादा बेचैन होता है, क्योंकि अगर तो आपका पिछला एग्ज़ाम अच्छा गया है फिर तो आप थोड़ा और एनर्जी के साथ कर पाते हो।
हाँ।
लेकिन मेरी ये एडवाइस है कि आप पहले अच्छे से पढ़ो, उसके बाद लास्ट टाइम पे आप एग्ज़ाम से पहले बजाय इतना डिप्रेशन होने की क्या पढ़ूँ क्या पढ़ूँ, इससे अच्छा दो घंटे की नैप ले लो और माइंड फ्रेश करके पेपर देने जाने हो, क्योंकि जितना पढ़ना है आप एक साल में पढ़ चुके हो, अब दो घंटे में आप कुछ कर नहीं सकते एक्स्ट्रा। उस दो घंटे में आप काम हो जाओ, काम डाउन हो जाओ और रिलैक्स होके अपना पेपर देने जाओ, वो अच्छा जाएगा।
क्या बात है बेटा, ग्रेट। तो हंसराज अभी अ, तो नमन अभी कैसा लग रहा है, हंसराज मिल गया?
हंसराज सर अच्छा लग रहा है, थर्ड प्रेफरेंस थी मेरी। इनफैक्ट जब तो मैंने देखा कि मैथ्स में नंबर कम आ रहे हैं तो प्रेफरेंस में पहले मेरे सिक्सटी थ्री प्रेफरेंस डाली थी, फिर मैंने एटी एट कर दी वो। <laughs> मुझे था कहीं तो मिले, लेकिन इनफैक्ट मैं बहुत खुश हूँ, मुझे अपनी थर्ड प्रेफरेंस ही मिल गई है हंसराज में इकोनॉमिक्स ऑनर्स।
अ, क्या बात है बेटा, चलो अब ड्रीम एटलीस्ट पूरा हुआ और अ, बहुत अच्छी जर्नी रही।
जी सर।
इनफैक्ट हमें भी बहुत अच्छा लगता है जो बच्चे हमसे साल भर ऑनलाइन में कनेक्टेड रहते हैं, हमने उनकी शक्ल भी नहीं देखी होती, बच्चे हमारे पास आते हैं, बहुत अच्छा लगता है बेटा।
जी सर.
और wish you all the very best.
Thank you sir, thank you so much.
और लास्ट में आप बताओ नमन, कुछ अगर बच्चों को कहना चाहते हो, आप कुछ भी बताना चाहते हो।
सर मैं अपने जूनियर्स को यही एडवाइस करूँगा कि बाकी जो आपके थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए आप एन को अच्छे से फॉलो करें। एन इज़ द बाइबल, उससे आगे कुछ नहीं आएगा। लेकिन जो मैथ्स जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं उनमें आपको एक्सटेंसिव प्रैक्टिस की एंड एक्सटेंसिव मॉक्स की ज़रूरत है। उसमें आप सिर्फ एन में रिलाई नहीं कर सकते, उसके लिए आपको एक अच्छा सोर्स फॉलो करना ही पड़ेगा और उसको टाइम भी अच्छा देना ही पड़ेगा। क्योंकि अगर आपको पचास सवाल एक घंटे में करने हैं तो उससे पहले आपको हज़ार पंद्रह सौ सवाल पहले करने पड़ेंगे, नहीं तो आपकी उस टाइम पे वो स्पीड नहीं बन पाएगी।
बिल्कुल फैक्ट बात है। अच्छा नमन, आपने ब्लैक पीपीटी थ्री पॉइंट और क्यूपीएस किए थे बेटा?
जी sir, Q P S in fact आपके थोड़े डिफ़िकल्ट थे, क्यू पी एस मैं सारे नहीं कर पाया था। अ, एक बार मैंने शुरू किया था कि मैं आज क्यू पी एस कर दूंगा, लेकिन जब शाम तक मैंने डेढ़ सौ क्वेश्चंस की शीट ख़त्म की तो मुझे पता लग गया था कि नहीं, ये लंबे समय तक नहीं चल पाएगा, क्यू पी एस मुझसे हो नहीं पाएंगे। तो ब्लैक पीपीटी थ्री पॉइंट ओ ही मैंने फॉलो की और वो more than sufficient as a source मैं उसको मानता हूँ, मॉक्स एंड ब्लैक पीपीटी थ्री पॉइंट ओ को।
कंप्लीट रिसोर्स,
बहुत एक कंप्लीट रिसोर्स है। एन सी ई आर टी भी अगर आपने अच्छे से या पिछले साल की आपसे नहीं हो पाई तो आप उसको कर लेंगे तो उसमें आपका सभी काम हो जाएगा। और सबसे अच्छा ये था कि उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफ़ी थे।
अच्छा, मैं ये जेन्युइन एक रिव्यू चाहता हूँ क्योंकि उसके पीछे भी बहुत मेहनत हुई है बेटा ब्लैक पीपीटी थ्री पॉइंट के। अ, तो जैसे उसमें आपको क्या लगता है कि एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट कवर है? क्योंकि मेरी साइड से तो मैंने एफर्ट लगाए हुए हैं, लेकिन बच्चों का क्या रिव्यू है मैं वो जानना चाहता हूँ।
अ, सर मतलब जो बेसिक लेवल के क्वेश्चंस होते हैं एन सी ई आर टी या किसी भी बुक के, वो तो अगर कोई आदमी साल भर पढ़ रहा है तो उसमें बोर्ड्स में बेसिक लेवल के तो उसने कर लिए होंगे। लेकिन कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो एक बच्चे के देखने ज़रूरी होते हैं एग्जाम से पहले, वो सभी ब्लैक पीपीटी थ्री पॉइंट ओ में कवर थे मैं मानता हूँ। और एक बार नहीं, रेपिटेडली कवर थे, मतलब एक स्लाइड में कर रहे हो आप, उसके बाद फिर वो क्वेश्चन आ रहा है तो आप में पक गया था वो क्वेश्चन।
हम बिल्कुल। अच्छा नमन, लास्ट में एक बात और बताओ बेटा, पेरेंटल सपोर्ट कैसा रहा? जैसे आप घर से पढ़ते थे, पेरेंट्स का कितना सपोर्ट था?
पेरेंटल सपोर्ट सर काफ़ी अच्छा रहा, मेरे पेरेंट्स ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। लाइक वो कह रहे थे कि मतलब कोई भी तेरे रूम में नहीं आएगा, तू जितनी क्लासेस करनी है कर। अ, आपके साथ तो एक एक बजे भी रात को गूगल मीट हुई है हमारी। <laughs> तो वो काफ़ी था कि पेरेंट्स ने मुझे कहा था कि तुम बाकी चिंता मत करो, तुम अपना करते रहो, बाहर खाना वाना भी तुम सब मिल जाएगा रूम में। तो वो डेढ़ महीना तो काफ़ी क्रूशियल था और एक बच्चे को ज़्यादा टाइम चाहिए भी होता है बोर्ड्स और एंट्रेंसेस के बीच में।
तो बाकी घर के भी काम वगैरह करते थे या सिर्फ पढ़ाई?
नहीं सर, मुझे बाकी काम से तो फ्री कर दिया था।
तो मैं यहाँ पे पेरेंट्स को भी एक बात कहना चाहता हूँ, क्योंकि साल भर कई सारे बच्चों से हम लोग बातें करते हैं, बहुत सारे बच्चे हमें ये भी कहते हैं कि सर हमें पेरेंट्स का सपोर्ट नहीं मिलता। तो मैं यहाँ पे सभी पेरेंट्स से एक बहुत ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चे को प्लीज़ टाइम दीजिए, क्योंकि अगर आपका बच्चा एक बार को पढ़ लिया, वो आपका पूरा नज़रिया बदल सकता है, आपके पूरे ख़ानदान का नज़रिया बदल सकता है, आपका सब कुछ बदल सकता है। तो आप प्लीज़ बच्चे को टाइम दीजिए, थोड़ा सा उसको अपना करियर बनाने के लिए थोड़ा सा वक्त दीजिए और उसे सपोर्ट करिए, उस पर भरोसा करिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ द कि कैसी सिचुएशन है उसकी। कई बार को उसके लाइफ में डाउनफॉल आएंगे, कई बार को उसके मार्क्स नहीं उठेंगे, कई बार को उसके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे। आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें मत रखिए, क्योंकि एक टीचर भी उसके पीछे लगा होता है और उसकी उम्मीदों के पीछे भी लगा होता है। तो आप एकदम बेफिक्र रहिए, अपने बच्चे पर भरोसा करिए, बाकी बच्चा आपकी भरोसे पर ज़रूर खड़ा उतरेगा। क्योंकि साल भर हम लोग बच्चों को इतना काउंसिल करते हैं, बच्चे बहुत कहते हैं कि सर ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, लेकिन एट द एंड ये जर्नी बहुत अच्छी लगी नमन आपकी।
सर एक चीज़ और कहूँगा मैं, जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी अड्डा 247 की, कि जो उनकी टेस्ट बुकलेट थी, मैंने टेस्ट सीरीज़ जो उनकी खरीदी थी इंक्लूड ही थी उसमें। टेस्ट सीरीज़ में उन्होंने एक तो मुझे ओ एम आर शीट्स भेजी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ओ एम आर पे ही। आप वैसे एक बार मॉक्स में भी आपको वैसे माहौल चाहिए होगा। एंड दूसरा ये लगा कि उसमें ना सब कुछ स्ट्रक्चर था, लाइक मैथ्स के भी पिछले पिछले साल के जो थे twenty two and twenty three के फिफ्टीन मॉक्स थे जो प्रीवियस ईयर थे, जैसे fifteen June slot one two, वो बहुत ही अच्छा रिसोर्स है।
हाँ।
सब कुछ स्ट्रक्चर्ड आपको प्रीवियस ईयर ऑथेंटिक मिलेगा आपको।
ऑथेंटिक एग्जैक्टली पीवाईपी किट जिसे हम लोगों ने बोला।
क्योंकि जी जी बिल्कुल, क्योंकि टेलीग्राम पे भी आपको कुछ ऐसे चैनल्स मिल जाएंगे जो कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देंगे, या कुछ बच्चों ने अपने रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज के भी स्क्रीनशॉट्स लेके शेयर किए होते हैं। लेकिन जो एक स्ट्रक्चर्ड आपको चीज़ मिलेगी with detail solution and with OMR practice, वो आपको टेस्ट सीरीज में मिलेगी, वो ज़रूर करें आप। लाइक बाकी मॉक्स करें ना करें, जो प्रीवियस ईयर मॉक्स हैं वो तो खुद से बैठ के टाइम लगा के ज़रूर करें वो।
बिल्कुल बेटा great. So thank you so much Naman.
Thank you sir, thank you so much for having me.
<laughs> God bless you बेटा, अच्छे से झंडा गाड़ते रहो, नाम रोशन करते रहो घर वालों का, हमारा भी।
Thank you sir. Ji,
Wish you all the very best.
thank you sir, thank you so much.